हेलो दोस्तों, नमस्कार। आरपीएफ नई भर्ती 2023 वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक निवेदन हो कि वीडियो को आप टोटल कंप्लीट देखिएगा, तभी सभी क्वेश्चन के डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे। यहाँ पे आप सभी को बता दिया जाए कि काफ़ी वीडियोस में कमेंट आ रही थी कि सर आरपीएफ की भर्ती कब आएगी, तो आप सभी को बता दिया जाए कि आरपीएफ की भर्ती बहुत ही जल्द निकल के आ चुकी है। यानी कि दोस्तों कहने का मतलब यह है कि आरपीएफ की भर्ती निकल के आ चुकी है। फॉर्म को कैसे फिल करना होगा, कौन-कौन से कैंडिडेट फॉर्म को फिल कर पाएंगे, ये सब सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में दी जाएगी। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो कि टोटल पोस्टों के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे दोस्तों जो कि 12,500 पदों पर भर्तियाँ यहाँ पे निकल के आ चुकी हैं। योग्यता यहाँ पे 10वीं पास के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। महिला और पुरुष दोनों कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे। सीधी भर्ती यहाँ पे सीधा चयन आपका होगा दोस्तों। मेरिट लिस्ट कुछ भी नहीं मांगी है। यहाँ पे क्या-क्या आपके डॉक्यूमेंट लगेंगे, कौन-कौन से कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे, सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में दी जाएगी। आप सभी को दोस्तों सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हम आप सभी को आरपीएफ की ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके आ गए हैं। इस भर्ती के लिए जो कि आरपीएफ भर्ती के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कहाँ से कर पाएंगे, ऑफिशियल वेबसाइट पर इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जो कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन में भी आप सभी को दिखाने वाले हैं कि यहाँ पे दोस्तों ये भर्ती टोटल कितने पदों पर निकाली गई है, कैसे फॉर्म को फिल करना होगा, क्या-क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई, कितनी आपकी योग्यता होनी चाहिए, कौन सी बुक आपकी लगेगी कि आप सीधा सेलेक्ट हो पाएँ, यानी कि आपकी सबसे अच्छी बुक कौन सी लगेगी, मेरिट लिस्ट जारी की गई है कि नहीं, सारी जानकारी आप सभी को मिलेगी। बस आप वीडियो को कंप्लीट देखते रहिएगा, बिना टाइम गवाए चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले बात करने वाले हम आप सभी को बताएंगे जो कि ये भर्ती आप सभी के लिए रेलवे पुलिस फोर्स यहाँ पे निकाली गई है। पोस्ट नेम यहाँ पे कांस्टेबल मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। और यहाँ पे बता दिया जाए ये जो आरपीएफ की वैकेंसी निकल के आई है, इसमें सैलरी के बारे में आप सभी को बता दिया जाए तो सैलरी यहाँ पे पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये प्रति महीने इस भर्ती में सैलरी आप सभी को दी जाएगी। यहाँ पे जॉब लोकेशन आपको बता दिया जाए तो ऑल ओवर इन इंडिया है। और यहाँ पे अप्लाई मोड के बारे में बात करेंगे तो ऑनलाइन माध्यम से इस फॉर्म को बिल्कुल और बिल्कुल आप आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट का आप सभी को बता दी कि ऑफिशियल वेबसाइट की जो यहाँ पे ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है ये आप देख पा रहे होंगे R P F Indian railway dot G O V dot in पर आप जाकर विजिट भी कर पाएंगे। कैसे फॉर्म को फिल करना होगा, कैसे ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करना होगा, ये सब सारी जानकारी आप सभी को मिलेगी इस वीडियो में। वीडियो को टोटल कंप्लीट देखते रहिएगा आप। के बारे में बात कर लिया जाए तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि 12,000 से ज़्यादा पदों पर भर्ती निकाली गई है। पोस्ट नेम यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि कांस्टेबल मेल एंड फीमेल दोनों पदों पर भर्ती निकाली गई है। सब इंस्पेक्टर के पदों पर भी भर्तियाँ निकाली गई हैं। यहाँ पे टोटल वैकेंसीज डिटेल्स के बारे में बात कर ली जाए तो आपको बता दिया जाए जो कि यहाँ पे पोस्ट नेम आप देख पा रहे होंगे और यहाँ पे वैकेंसी नेम, तो पोस्ट नेम यहाँ पे कांस्टेबल पोस्ट पे भर्ती निकाली गई है। 7000 पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। सब इंस्पेक्टर के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है टोटल 5000 पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। टोटल वैकेंसी 12000 पदों पर हैं दोस्तों। यहाँ पे अप्लाई मोड के बारे में आपको बता दिया जाए तो ऑनलाइन माध्यम से इस फॉर्म को आप आवेदन कर पाएंगे।
दोस्तों फॉर्म को कहाँ से आवेदन करेंगे, ऑफिशियल वेबसाइट से आप सभी को ऑफिशियल नोटिफिकेशन कहाँ से डाउनलोड करना होगा, ये सब सारी जानकारी आप सभी को वीडियो के लास्ट में दी जाएगी। वीडियो के साथ आप लास्ट तक बने रहिएगा। जॉब लोकेशन के और एग्जाम सेंटर के बारे में बात कर लीजिए तो आपको बता दी, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि ऑल ओवर इन इंडिया यानी कि ऑल इंडिया के किसी भी कोने में आपकी जॉब कहीं भी लग जाएगी। और यहाँ पे आप सभी को बता दिया जाए एग्जाम सेंटर के बारे में, तो एग्जाम सेंटर आपका कहाँ होगा जहाँ पे आप चूज करेंगे, यानी कि आप अपने ज़िला स्तरीय जहाँ पे आपका यानी ज़िला है, जिस भी यहाँ पे आपको बता दिया जाए कि जहाँ आप सेंटर चूज करेंगे वहीं पर जाकर आप एग्ज़ाम भी दे पाएंगे। Who can apply, यहाँ पे ऑल इंडिया के लिए जॉब यहाँ पे निकाली गई है। महिला और पुरुष यानी कि मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे। ये भर्ती सबसे अच्छी है कि यानी कि इस पदों पर निकाली गई कि इसमें फीमेल कैंडिडेट भी आवेदन कर पाएंगे। आरपीएफ भर्ती की सैलरी के बारे में पहले ही बता दिया, जो कि जो कि यहाँ पे फिर दूसरी बार बताएंगे। पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से यहाँ पे तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये प्रति महीने इस भर्ती में सैलरी आपको दी जाएगी। एप्लीकेशन फॉर्म फीस आप देख पा रहे होंगे जो कि you are general OBC किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो उनके लिए पाँच सौ रुपये fees, S C S T female candidate के लिए दो सौ पचास रुपये फीस यहाँ पे निर्धारित की गई है। ऑनलाइन माध्यम से आपको पेमेंट को भी जमा करनी होगी, जो कि credit card, debit card, net banking के माध्यम से आप पेमेंट को भी जमा कर पाएंगे। आरपीएफ कांस्टेबल भर्ती ये जो निकाली गई इसमें एज लिमिट के बारे में बात कर लिया जाए तो आपको यहाँ पे बता दिया जाए कि यहाँ पे एज लिमिट आपकी अठारह से पच्चीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट, जनरल के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। ओबीसी के अठारह से अट्ठाईस और एस सी एस टी के अठारह से यहाँ पे सत्ताईस वर्ष के बीच के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। एजोन यहाँ पे एज में काउंटिंग आपकी यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि अठारह मई दो हज़ार तेईस से की जाएगी। एज रिलैक्सेशन यानी कि एज में छूट के बारे में बात कर लिया जाए तो S C S T O B C candidate को रिलैक्सेशन यानी कि गवर्नमेंट की तरफ से छूट दिया जाएगा, जो कि S C S T candidate को पाँच वर्ष का छूट और ओ बी सी कैंडिडेट को बिल्कुल तीन वर्ष का छूट दिया जा रहा है दोस्तों। और यहाँ पे आरपीएफ कांस्टेबल जो भर्ती निकाली है इसके सिलेबस के बारे में आप सभी को बता दिया जाए तो आप देख पा रहे होंगे जो कि मैथमेटिक्स यानी कि मैथ के यहाँ पे टोटल क्वेश्चन जो होंगे थर्टी फाइव क्वेश्चन होंगे और यहाँ पे मार्क भी आपके यानी कि रैंक भी यानी कि आपके मार्क्स भी उतने ही होंगे, जितने क्वेश्चन हैं उतने ही मार्क्स के निर्धारित किए गए हैं। और यहाँ पे दोस्तों आइए बात कर लीजिए इंटीग्रल के यहाँ पे थर्टी फाइव क्वेश्चन होंगे, उसके मार्क्स भी उतने होंगे यानी कि थर्टी फाइव। जनरल के लिए यहाँ पे जनरल अवेयरनेस के लिए टोटल फिफ्टी क्वेश्चन और यहाँ पे फिफ्टी मार्क्स के निर्धारित किए गए हैं। टोटल क्वेश्चन एक सौ बीस यानी कि वन हंड्रेड ट्वेंटी है, टोटल मार्क्स भी वन हंड्रेड ट्वेंटी यानी कि एक सौ बीस निर्धारित किए गए हैं। फिजिकल डिटेल्स के बारे में बात कर ली जाए तो आपको बता दिया जाए जो कि मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट के लिए यहाँ पे सबसे पहले हाइट के बारे में बात करेंगे तो हाइट यहाँ पे मेल कैंडिडेट के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर की हाइट, फीमेल कैंडिडेट के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए। और north Indian zone candidate के बारे में बात करेंगे सबसे पहले मेल की, तो मेल की हाइट एक सौ साठ सेंटीमीटर, फीमेल की हाइट एक सौ पचास सेंटीमीटर की होनी चाहिए। रनिंग टेस्ट के बारे में बात कर ली जाए तो यहाँ पे मेल कैंडिडेट के लिए सबसे पहले रनिंग टेस्ट के बारे में बात करेंगे सोलह सौ मीटर पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड में कंप्लीट करनी होगी। और यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट के लिए आठ सौ मीटर तीन मिनट चालीस सेकंड में दोस्तों कंप्लीट करनी होगी।
RPF constable भर्ती के लिए कौन कौन से दस्तावेज यानी कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे ये आपको बताएंगे। तो photo and signature light colour background photo आपके पास होना चाहिए। एजुकेशन सर्टिफिकेट कक्षा आठवीं और दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। डोमिसाइल सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट आप सभी के पास होना चाहिए, यानी कि जाति प्रमाण पत्र और अधिवास प्रमाण पत्र भी आप सभी के पास होना चाहिए। PAN card and Aadhaar card भी आपके पास होना चाहिए। अगर आधार कार्ड नहीं है तो आप कोई दूसरा डॉक्यूमेंट लगा के इस फॉर्म को, यानी कि कोई भी दूसरा डॉक्यूमेंट लगा के इस फॉर्म को प्रूफ यानी कि आवेदन आप कर पाएंगे। सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात कर लीजिए जाए तो ऑनलाइन यानी कि कैसे आपका सिलेक्शन होगा, ऑनलाइन माध्यम से या कैसे होगा, तो यहाँ पे आपको बता दिया जाए रिटन एग्जाम यहाँ पे लिखित परीक्षा आपकी होगी दोस्तों, यानी कि लिखित परीक्षा और यहाँ पे ऑनलाइन माध्यम से भी एग्जाम होगा। फिजिकल टेस्ट डिटेल्स भी आप सभी का होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लास्ट में आप सभी को फाइनल मेरिट भी दी जाएगी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात करेंगे तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन सिंपल और सिंपल दसवीं के पास और बारहवीं के पास भी कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। अगर डिग्री पास किए हो फिर भी इस फॉर्म को आवेदन आप कर पाएंगे। इस भर्ती की अधिक जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि ऑफिशियल वेबसाइट से जाकर सारी जानकारी भी आप ले पाएंगे। यहाँ पे दोस्तों आइए बात कर लीजिए इस भर्ती की इंपॉर्टेंट डेट यानी कि ज़रूरी तारीख के बारे में। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि स्टार्टिंग डेट यहाँ पे जो निर्धारित की गई है वो 28 जून 2023 है। इस भर्ती की लास्ट डेट जो निर्धारित की गई है आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे 25 जुलाई 2023 निर्धारित की गई है। एडमिट कार्ड एग्जाम डेट की जानकारी अभी तक कुछ भी नहीं मिली है। जैसी कुछ भी जानकारी मिलेगी तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बताएंगे। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा लें। जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। और जहां कहीं भी इस भर्ती में कुछ भी ना समझ में आया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, हम आप सभी को रिप्लाई करके जरूर बताएंगे। दोस्तों आप सभी से एक ज़रूरी बात बता दें कि आप अपने किस राज्य और ज़िले से बिलोंग करते हैं, तो आप अपने राज्य और ज़िले का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, ताकि आपके राज्य और ज़िले से कोई भी नया नोटिफिकेशन, कोई नई भर्ती निकल के आएगी तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बता सके। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।